हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel one to one classes पे। बात चलेगी आज business studies class twelfth के PICTURE BASED QUESTIONS की, क्योंकि PICTURE BASED QUESTIONS इस बार आपके हर एग्जाम में आ रहे हैं, business studies में भी आने वाले हैं। तो कैसे होंगे कुछ PICTURE BASED QUESTIONS मैं आपको दिखाने वाला हूं, उनके आंसर भी बताऊंगा, उनकी डिटेल भी आपको बताऊंगा और किस तरीके से आप उनको आइडेंटिफाई कर सकते हैं और पूरे मुंह से पूरे नंबर आसानी से स्कोर कर सकते हैं। दोस्तों शुरू करते हैं आज के सफर को। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है दोस्तों, इसमें responsibility of consumer being highlight in the above. Okay, कोई कंज्यूमर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, पता नहीं कौन सी है यार। Bill is waste of paper, no no it is a proof of purchase. हाँ यार बात तो सही कह रहा है यार, दुकानदार तो कहेगा अरे सर ये तो बिल्कुल बेकार है, बिल ना लो अपना, जबकि कंज्यूमर कह रहा है नहीं भाई प्रूफ है, बिल्कुल भाई बहुत बढ़िया बात है, रिस्पॉन्सिबिलिटी है कंज्यूमर की। तो ये कौन सी जिम्मेदारी या कौन सी रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पे डिस्प्ले करी गई है? Be aware of various goods and service नहीं, बाय ओनली स्टैंडर्डाइज गुड्स नहीं, लर्न अबाउट द रिस्क नहीं, आस्क फॉर कैश मेमो। हाँ भाई ये रहा, बिल मांग रहा है भाई, तो कैश मेमो मांगना जरूरी है, नहीं तो आप कंज्यूमर नहीं माने जाएंगे, ध्यान रख के चलना। एमसीक्यू में क्वेश्चन आ सकते हैं इस टाइप के, बढ़िया रहेंगे लेकिन मजा जरूर आएगा, ये पक्की बात है, और ये आपको बढ़िया नंबर दिलाने वाले हैं, फॉर श्योर बढ़िया नंबर दिलाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। NGT rule RTO NOC explain for 10 years old diesel car owners in Delhi. Okay भाई आरटीओ का रूल आया है कि आप नहीं कर सकते। बिजनेस एनवायरनमेंट की कौन सी डायमेंशन है? National green tribunal ban 10 years old vehicle car to protect environment. तो दोस्तों क्या है ये, बैन करेंगे व्हीकल्स को, तो ये दोस्तों है लीगल एनवायरनमेंट, ठीक है, क्योंकि कोर्ट ही है जो कि बंद करा सकता है आरटीओ के थ्रू। ऑब्वियसली बात है, कहेगा भैया बंद कराओ, डीजल 10 साल पुरानी गाड़ियां नहीं चलेंगी, नहीं चलेंगी, नहीं चलेंगी, सही बात है। Next question, be a smart consumer, जागो ग्राहक जागो। Identify the right of consumer being promote in the given picture. Okay, कुछ यहाँ पे डिटेल पढ़ी जा रही है। Be a smart consumer, detail to be check, सारी डिटेल चेक करो, चेक करो, चेक करो, चेक करो, चेक करो। ओके, सबको चेक करना चाहिए आपको, ये क्या कहना चाह रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या कहना चाह रहे हैं बेसिकली यहाँ पे दोस्तों, हमारे आंसर वैसे एक से ज्यादा हो सकते हैं। वैसे तो इसका जो सही आंसर है वो रहेगा राइट टू कंज्यूमर एजुकेशन। ये कंज्यूमर को जागरूक कर रहे हैं कि just be a smart consumer, ठीक है, और आपको ये सारी डिटेल पढ़नी चाहिए। कुछ लोग इसका answer right to be inform भी सोचेंगे, जबकि इसका आंसर वैसे राइट टू कंज्यूमर एजुकेशन ज्यादा एक्यूरेट है, क्योंकि इसमें आपको जागरूक करा जा रहा है, ठीक है, इसमें आपको इन्फॉर्मेशन नहीं दी जा रही, इन्फॉर्मेशन तो लेबल पे है, लेकिन उसको पढ़ना ना पढ़ना ये आपके कंज्यूमर एजुकेशन पे डिपेंड करता है कि आप इतने जागरूक हैं या नहीं हैं। तो अगर आप जागरूक कंज्यूमर हो तो आपको पढ़नी चाहिए सारी डिटेल को दोस्तों, ध्यान रखेंगे इस बात को।
Feature of marketing as the essence of marketing. Okay, feature of marketing है, क्या है, क्या है, क्या है? यहाँ पर पैसा दिया जा रहा है, सामान लिया जा रहा है। क्या मार्केट ऑफरिंग है, कस्टमर वैल्यू है, एक्सचेंज मैकेनिज्म है, नीड एंड वांट है? या दोस्तों हमारा एक्सचेंज मैकेनिज्म कि पैसे दो सामान लो, सीधी सी बात है, बस पैसा दे दीजिए और सामान ले लीजिए, ठीक है। तो ये जो सिस्टम है दोस्तों इसी का नाम है एक्सचेंज मैकेनिज्म। ये फीचर है मार्केटिंग का और काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे दोस्तों। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ से एक इंसान को चूज कर लिया गया, बाकी सब यहीं के यहीं हैं। ओके, कौन सा फंक्शन है भाई? ऑर्गेनाइजिंग है, स्टाफिंग है, डायरेक्टिंग है, कंट्रोलिंग है। यह है दोस्तों staffing. Staffing is a process of choosing और basically ensuring the best person to do work in our organisation. जो सबसे सही होगा उसको चूज करेंगे, बाकी सबको कहेंगे जाओ जाओ जाओ, बाकी सब रिजेक्ट, सबसे बढ़िया वाला सेलेक्ट दोस्तों। नेक्स्ट, हेलो, ओहो अलग अलग लैंग्वेज में बताया गया है। Identify the barrier may prevent a communication और filter part of it और carry incorrect meaning due to which misunderstanding may be created, illustrated by the picture. Okay, कौन से बैरियर दोस्तों? तो कौन सा है जो इंफॉर्मेशन को इनकरेक्ट या करेक्ट, जिन्हों जब मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है बात करने में, इसको कौन सा बैरियर कहते हैं दोस्तों? ये होता है दोस्तों हमारा semantic barrier. Semantic barrier encoding and decoding से रिलेटेड है। मतलब मान लीजिए मैडम कुछ कह रही हैं और भाई साहब कुछ और समझ रहे हैं कम्युनिकेशन में, तो जो एनकोडिंग डिकोडिंग होगी ना भाषा की, उसका मीनिंग कुछ ना कुछ और कुछ का भी बन सकता है, तो ये बड़ी दिक्कत है। इसलिए ये जो दोस्तों हमारा कम्युनिकेशन बैरियर्स का नाम है सिमेंटिक बैरियर, इस बात को ध्यान रख के चलेंगे दोस्तों, अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट हमारे सामने मैस्लो की नीड। ओहो क्या बात है भाई, काफी दर्दनाक पिक्चर है, कुछ खाना खाया जा रहा है। The child is by primary needs leaving him unhappy and comfortable. ओहो क्या बात है, प्राइमरी नीड, सबसे प्राइमरी नीड कौन सी है इंसान की? फिजियोलॉजिकल, सेफ्टी, बिलोंगिंगनेस, एस्टीम। ये दोस्तों हमारी फिजियोलॉजिकल। फिजियोलॉजिकल नीड में क्या आता है? फूड, क्लोथिंग एंड शेल्टर, रोटी, कपड़ा, मकान सबको चाहिए भाई, इसके बिना ज़िंदगी नहीं चल सकती, तो खाना तो सबको चाहिए चाहिए। ये हमारी फिजियोलॉजिकल नीड है और एक प्राइमरी नीड होती है, ध्यान रख के चलेंगे दोस्तों इस बात को। नेक्स्ट, फाइनेंशियल डिसीजन कौन सा? ओहो, कंस्ट्रक्शन अपडेट, दिल्ली से मुंबई एक्सप्रेसवे बन रहा है, क्या चल रहा है? इन्वेस्टमेंट, फाइनेंसिंग, डिविडेंड, नन। यह दोस्तों हमारा इन्वेस्टमेंट डिसीजन। तो जब भी कंस्ट्रक्शन होगा, कोई भी चीज़ कंस्ट्रक्ट करी जाएगी, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जस्ट एक हिंट है कि कैसे PICTURE BASED QUESTIONS आ सकते हैं, उसका एक हिंट होना बहुत ज़रूरी है ताकि अपने माइंड को हम वहीं पे लेके जाएं, कहीं और लेके नहीं जाएं बिल्कुल भी। ध्यान रखेंगे दोस्तों इस बात को। Next, name the level of packaging. Okay, packaging का लेवल, ओके भाई दिख रहा है यहाँ पर स्वीट कॉर्न है और ये इसके अंदर स्वीट कॉर्न है अपना। बेसिकली पिक्चर तो ये दिखा रही है, ठीक है, और ये बहुत सारे हैं अपना। तो और देखो ये तो प्राइमरी हो गई और ये हो गई हमारी सेकेंडरी, क्योंकि बहुत सारे पैक इकट्ठे हैं ना, ठीक है।
ट्रांसपोर्टेशन है, सोचिए एक बारी। देखो प्राइमरी पैकेज तो प्रोडक्ट के साथ तब तक जाता है जब तक प्रोडक्ट रहता है, तब तक प्राइमरी पैकेज रहता है, ठीक है। सेकेंडरी उसकी यू नो एक प्रोटेक्शन देने के लिए, तो मेरे हिसाब से तो उसमें प्राइमरी एंड सेकेंडरी रहना चाहिए, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन भी हो सकती है इसके अंदर, क्योंकि ये ट्रांसपोर्ट करना ईजीली है। तो इसकी सेकेंडरी पैकेजिंग को फिर एक बॉक्स होना चाहिए था और जिसमें ये सारे के सारे यू नो आ सकते थे, तब सेकेंडरी माना जाता। तो मुझे लगता है प्राइमरी एंड ट्रांसपोर्टेशन एक्यूरेट है, ये प्राइमरी एंड ट्रांसपोर्टेशन ज़्यादा ठीक है, क्योंकि ये बारह का पैक यू नो कोगुलेटेड बनाना ट्रांसपोर्टेशन में आता है, ध्यान रखेंगे इस बात को। नेक्स्ट, ओके, कुछ बातचीत चल रही है, मैडम सुनने की कोशिश कर रही है। People behaviour is affected by rumours and sometimes may hamper work environment. कौन सा कम्युनिकेशन है जो ट्रांसमिट करता है information as to know reaction of his subordinate? Okay, कौन सा कम्युनिकेशन? ये तो भाई यू नो किसी और की बातें सुनना वर्क प्लेस में, ये सबका सब दोस्तों हमारा इनफॉर्मल कम्युनिकेशन है। इनफॉर्मल मतलब जो देखो फॉर्मल होता तो ऑब्वियसली बात है एक पर्सन दूसरे को, दूसरा तीसरा, दूसरा तीसरा, ऐसे करके एक एक लेवल में जाता। ये तो जो खिचड़ी बन रही है ये इनफॉर्मल ही है दोस्तों, ध्यान रखेंगे इस बात को। नेक्स्ट, नहीं नहीं नहीं, क्या बात है, पॉली बैग नहीं, हम तो लेंगे फ्लेक्स बैग। ओके नाइस, बहुत बढ़िया aunty ji, very good. Polythene bag ban. Identify marketing management philosophy which focuses on paying attention on social, ethical and ecological aspect. सबको बताया यार, सोशल, एथिकल, इकोलॉजिकल सब पे ध्यान देने वाली सिर्फ एक ही है, उसका नाम है सोसाइटल मार्केटिंग कंसेप्ट। सब लोग जानते हैं इस बात को। जहाँ प्रोडक्ट वाली प्रोडक्ट की क्वालिटी पे फोकस है, सेलिंग वाली मैनिपुलेशन पे फोकस है, मार्केटिंग वाली कस्टमर नीड्स एंड वांट्स पे फोकस है, societal customer needs and wants के साथ साथ सोसाइटी वेलफेयर पे भी फोकस है। ध्यान रख के चलेंगे इस बात को दोस्तों। Next, board of director, general manager, उसके नीचे अलग अलग डिपार्टमेंट के लोग हैं। Okay, identify the type of organisation structure adopted by the company. कौन सा स्ट्रक्चर है ये? देखो प्रोडक्ट अलग अलग तो नहीं है भाई, नहीं भाई प्रोडक्ट तो नहीं है, एक ही प्रोडक्ट है, फाइनेंस उसी का है, सिस्टम सब उसी का है। तो यार ये पक्की बात है, फॉर्मल इनफॉर्मल तो होगा नहीं, फंक्शनल डिवीजन में से पहचानना है। तो दोस्तों ये तो फंक्शनल ही नजर आ रहा है यार, अगर ये डिविजनल होता तो उसमें मल्टी प्रोडक्ट अप्रोच नजर आता, ये तो फंक्शनल है। Next, CLAT, common law admission test. Okay, characteristic of profession. Okay okay okay, क्या हो सकता है? मतलब इसका मतलब है एक लॉ या लॉयर बनने के लिए आपको क्लैट का एडमिशन लिखना पड़ेगा, तभी आप बन पाएंगे, नहीं तो नहीं जा पाएंगे। तो क्या well defined body of knowledge है, रेस्ट्रिक्टेड एंट्री है, प्रोफेशनल एसोसिएशन है, या एथिकल कोड ऑफ कंडक्ट है? ये दोस्तों रहेगा हमारा रेस्ट्रिक्टेड एंट्री। कि कोई भी इंसान अगर लॉयर बनना चाहता है तो उसको यू नो एक एंट्रेंस तो देना पड़ेगा पड़ेगा एंट्रेंस देना बहुत ज़रूरी है। तो रेस्ट्रिक्टेड एंट्री को इंडिकेट करेगा, ध्यान रख के चलेंगे दोस्तों। नेक्स्ट, एक बिल्डिंग है, ये बिल्डिंग है दोस्तों एन एस ई आई।
जहाँ तक मैं श्योर हूँ इस बारे में बिल्डिंग दोस्तों नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की बिल्डिंग है वैसे ये, ठीक है। तो ठीक है, आपको पूछा गया कौन सी है, regulatory authority to protect the interest of okay, एक बिल्डिंग है जो रेगुलेटरी अथॉरिटी है इंटरेस्ट ऑफ इन्वेस्टर्स, फिर तो ये पक्की बात है दोस्तों सेबी की होगी बिल्डिंग, क्योंकि लोगों को प्रोटेक्ट करने के लिए तो सेबी बना है। यहाँ एक एस सेबी का सिंबल सा भी नज़र आ रहा है, तो ये एनएससी नहीं है, ये सेबी होगा। थोड़ा पिक्चर क्लियर नहीं है, एग्जाम में तो फिर भी क्लियर आती है। सेबी है मेनली क्या है यहाँ पे, क्योंकि रेगुलेट और you know develop और प्रोटेक्ट करने के लिए बना है, तो एनएससी थोड़ा ना बना है, तो ऑब्वियस ही बात है ये तो सेबी हो सकता है, पक्की बात है। Next, okay, identify the communication which take place between superior and subordinate, a subordinate and superior, same cadre of employee manager, जो सेम लेवल के एम्प्लॉयज के बीच में होता है, कौन सा है? तो सोचो कौन सा कम्युनिकेशन है जो सेम लेवल के एम्प्लॉयज और सुपीरियर सबऑर्डिनेट के बीच में होता है, ठीक है, बताना सोच समझ के कौन सा है, क्या फॉर्मल है, इनफॉर्मल है, हॉरिजॉन्टल है, ग्रेपवाइन है, सोच समझ के बताओ। सुपीरियर सबऑर्डिनेट के बीच में हो सकता है, मतलब ऐसे ऐसे भी हो सकता है ऊपर नीचे, और सबऑर्डिनेट सुपीरियर के बीच में भी हो सकता है। ओके, ये कौन सा है यहाँ, सोचो सोचो। और अमंग द कैडर एम्प्लॉयज और मैनेजर, या फिर अपने एम्प्लॉयज और मैनेजर के बीच में हो सकता है। तो दोस्तों ये फॉर्मल कम्युनिकेशन ही है, ठीक है, इस बात को ध्यान रख के चलना, और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन हो सकता है, ध्यान रखेंगे दोस्तों इस बात को। तो ये था हमारा full fledge case based questions. मैंने आपको बताए कि जो PICTURE BASED QUESTIONS रहेंगे आपके वो किस किस प्रकार के केस से रिलेटेड आ सकते हैं। आने तो ही ऑब्वियस ही बात है, तो आप आराम से इनको आइडेंटिफाई करके पूरे नंबर पाना जरूर। All the best for exam, अच्छे से अच्छा करके आएंगे दोस्तों, और जल्दी से सब्सक्राइब करेंगे आपका अपना यूट्यूब चैनल one to one classes दोस्तों।